नमस्कार आप देख रहे हैं सीनी उस भारत तो मैं हूँ आपके साथ फ्रियाश्य वास्ता जो भारत को कभी बेकार समझते थे वो आज भारत पर नास कर रहे हैं भारत आश्यान पर पहुँच गा है यहां के वग्यानिकों में आस्मान को छूने की ताकत है मगर क्या उनको व चेत्रफर तकरीबन 33 लाग वर्ग किलोमेटर है और इसराइल का एरिया महर्स 22,000 वर्ग किलोमेटर आबादी के लिहार से भी इसराइल हमसे काफी पीछे है लेकिन इसराइल वग्यानिक पैदा करने नई खोच करने समेत अनुसंधान और विकास में खर्च करने के मामले मे हमसे 10 गुना आगे है जी हाँ बार सरकार रिसर्च पर जीडीपी का महशून दश्मला 6-5 फीसिदी खर्च कर रही है जबकि इस मामले में दुनिया में सबसे ज़्यादा यानी की तकरीबन 5 फीसिदी से ज़्यादा खर्च करता है भारत के स्थिति इस मामले में दक्षिट के लिए रिसोर्स की कोई कमी नहीं होने देंगे क्या महस 55,000 करोड रुपे के बजट से देश में आला दर्जे की रिसर्च हो पाएगी सिक्षर संस्थानों से लेकर साइंस तक और रक्ष्या तक सरकार रिसर्च पर कितना खर्च कर रही है आईए आपको दिखाते हैं इस वैग्यानिक समुदाय को ये विश्वास होना चाहिए कि रिसर्च के लिए रिसोर्स की कोई कमी नहीं होने दी जाएगी ये कहना था पिया मोदी का अनुसंधान नैश्टर रिसर्च फाउंडेशन की गवर्निंग बॉडी की पहली बैठक में पिया मोदी ने कहा कि शोत को मौजूदा समस्याओं के नए समधान खोजने पर ध्यान के इंदृत करना चाहिए मगर क्या वाकाई ऐसा हो रहा है क्योंकि के इंदृत सरकाश सिक्षन संस्थाओं को 2014 में हर हाल में रिसर्च ग्राइंड के लिए 70,000 करोड रुपे देती थी वही अब मात रुपे 35,000 करोड रुपे रिसर्च ग्राइंड के लिए जा रहे हैं वही बात करें रक्षा और परमाडू उर्जा की तो विज्ञान और प्रद्योगी की विभाग के अनुसंधान और विकास विभाग के आकुडों के मुताविक 2020 में अनुसंधान एवं विकास में भारत का कुल निवेश तकरीबन 17 बिलियन डॉलर यानि की तकरीबन 1.42 लाब करोड रुपे तक पहुँच गया इस रकम में करीब 54 फीसदी सरकारी छेत्र को दिये गए जो मुख्य रूप से चार प्रमुख विज्ञानिक एज़ेंसियां इस्तमाल करती है रक्षान उसंधान और विकास संगटन यानि की DRDO तकरीबन 30 फीसदी अंतरिक्ष विभाग 18 फीसदी इस्तमाल करती है वहीं भारती क्रिश्य अनुसंधान परिशद यानि की ICAR को 12 फीसदी और परमाडु हुर्जा को तकरीबन 11 फीसदी दिये गए देखा जो है तो भारत का रिसर्च और डेवलप्मेंट पर खर्च बीते वर्षु से काफी कम रहा 2021 में ये खर्च 1,27,380 करोड रुपे हुआ करता था बहीं 2010-11 में ये तकरीबन 60,000 करोड रुपे था प्रधार मंद्री की आर्थिक सलाकार परिशद ने 2019 में देश में रिसर्च और विकास पर खर्च जीडिपी का कम से कम 2 फीसदी के जाने की सला दी थी देश के काई एक्सपोर्ट का कहना है कि भारत को हर साल अपनी कुल जीडिपी का कम से कम 1 फीसदी तो रिसर्च और डेवलप्मेंट पर खर्च करना चाहिए 2047 की आकड़ा 3 फीसदी तक पहुँच जाना चाहिए इसरों के पूर्व साइंटिस्ट विनोत कमार श्रिवास्तफ कहते हैं कि भारत को अगर विज्यान और अनुसंधान की छेत्र में ग्लोबल लीडर के देशों में आना है तो इसे जीडिपी का 3 फीसदी खर्च करना चाहिए अभी अंटरिक्ष खेती और डिजिटल के छेत्र में अनुसंधान पर ज्यादा काम करनी की जरूरत है जिसके लिए सरकार को खूब बज़ट देना चाहिए आकडों के मुताबिक भारत में हर 10 लाग की आबादी पर महज 265 रिसर्चर ही है जो कि अमारिका ब्रोटेन चेन दक्षड कोरिया और जापान जैसे देशों के मुकाबले काफी कम है विज्ञान और प्रद्योगी की विभाग के 2022 के आकडों के अनुसार पियाशुधी कराने के मामले में अमारिका और चीन के बाद भारत तीसरे नंबर पर आता है देखा जाए तो पियामोधी चाही जितने दावे करने मगर कांग को धरातर पर लाने के लिए पैसे दो खर्च करने पड़ेंगे अनुसांधान और विकार्स के नाम पर भारत में होरी रिसर्च में बहुत सी ऐसी चीज़े होती हैं जिसमें क्वालिटी केवन नाम मातर की जा रही है जब तक सरकार रिसर्च को बत और प्रोफेशन दर्ज़ा नहीं देगी उससे जीवन यापन की सुविधा नहीं मिलेगी तो रिसर्च महस प्रोफेशर या कुछ और बनने का रास्ता भर साबित होगा इसके लिए जम कर फंडिंग होनी चाहिए मानक रिसर्च को प्रोफ साहित किया जाना चाहिए वही नई नई खोजो और आविशकार को पेटेंट कराने के मामले में भी भारत काफी भीचे है 2022 में भारत इस मामले में दुनिया में छटे पायदान पर था भारत के 3490 पेटेंट को ही 2022 में मनजूरी मिली थी जबकि अमारिका के इस दौरान तकरीबन लाखों में पेटेंट जो थे वो जारी हुए थे मनजूरी मिली थी उन्हें और ऐसे ही चीन और जापान में भी हुआ था तो कहने का मतलब साफ है कि पिया मोदी केवल दावे ना करें बलकि इस पर उनको काम करने की जरूरत है केंग्रिस सरकार को रिसर्च पर पैसा खर्च करने की जरूरत है ताकि भारत का विश्व गुरु बनने का सपना जल से जलत पूरा हो सके फिलाल इस कास रुपोर्ट में इतना ही देश दन्या की बाकी खबरों के साथ जूड़े रहने के लिए आप देख चरहिए सी न्यूस भारत